एक बाश इंचान के और में अहां बया हो जाए तो नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल घुमकड प्रयागी पर और कल भाई रात को जो बारिश हुई है मौसम बहुत ही बढ़िया बन चुका है मतलब एक दम आसमान साफ है थंडा भी मौसम में बहुत गर्मी भी नहीं है और आई होप आपको हमारे केदारनाथ वाला सीरीज बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा केदारनाथ वाले सीरीज में लोग का रिस्पांस लोग के कमेंट्स लोग देखे बड़ा अच्छा लगा तो अभी फाइनली मैं मटलब ट्रेन वेजा 18 गंते लगते हैं दौर और हले में फ्लाइट जाओं गालो के एक ही के मिडल क्लास वाइंब्ली का हने के नाते ब Never me हम लोगों को लगता है कि किसी स्थान पर कम पैसे में जा सकते हैं तो क्यों इतना फालतू का पैसा करशा करना मतलब समझ सकते हैं तो इस वजह से इवन में फ्लाइट का एक्सपीरेंस करने वाले हैं तो अपना फ्लाइट का एक्सपीरेंस बताऊंगा अभी जो मेरा एक मित्र है आयुद्या वाले हर्ष करके एक लड़का है उसके अरौंड पांच लाक फॉलोवर्स इंस्टाग्राम पे तो उससे मुलाकात करने जा रहे ह है और फिर वहां से हम लोगोला मीनी करके जाएंगे बमरॉली एरपोर्ट तो दस पंद्रागी अपनी फ्लाइट है और अपने को जो है पहुंचना है साधे नौ बज़े मतलब कुछ प्रोसीजर होते हैं आदे गंटे गंटे के लगभग एक गंटे पहले पहुंचना होता अधर नहीं है नहीं तो पांट-दस मिनट के लिए हमेशा नौर्मली भी ट्रेवल टाइम मिलते थे शूट करना जल्दी अब अबने लोग भी मिल चुके हैं फिर सम लोग के दारनाद निकल रहे हैं हर हकते एक बर के दारनाद एक वीडियो वाइरल होगा फिर से वाइर ज यह ज्यां आक सब्सक्राइब करने चरुक अब लिए शरू करते हैं पहिला फ्लायट एक्स्पिरेंस होने वाला है यह जोने बाले अपना ओला आचुका है वइड डिजायर वाइड डिजायर हवाई समानगय को स्लिए नंबर खीं कि फोड़ो ले ले रहे हैं अग्ա आप उपाई कि यह है अपना एंपॉर्ट वाला सेलपी पोईंट ए्लओ प्रयाग्राज्स यए भी बहुत ही ज्ला खुबसूरत है तो वह जैसे आजाती है फिर साथ में अंदर जाएंगे और एक एक पूरा प्रोसेस दिखाएंगे कि क्या सारी चीज़ होती है अगर अलाउट करते हैं तो के लिए तो हेलो वाह वन व्लॉगर्स मीट कि आप बताई आप पूरा आपकी गाइडेंस हम लोग चल रहे हैं अमें कुछ नहीं पता अंदर के शूट अलो अरे किदर जा रहे हैं आप पूरे पूरे यह अपनी फ्लाइट है दस पंद्रा की इंदौर डेस्टिनेशन अपनी इंदौर है 6E मतलब कुछ वी आईपी बु तो भी हम लोग अंदर आचुके हैं और उधर बैग अपना जो है वहाँ पे एक सरे हुआ हुआ है इस पर यह टाइग लगा दिया है यह इसमें टाइग लगा दिया है और अब इसे जमा कर लेंगे मतलब यह अपने को मिलेगा सिधा इंदौर एरपोर्ट पर और एक बैग जो अपने साथ है वो रहेगा ड्रोन वाल अपने साथ ही रखेंगा अच्छा एक के अलावत जितने बैगे वो जमा होंगे त्वी कि मादे दिया चेकिन पर वो जमा हो जाएगा अपने को मिलेगा इंदौर एरपोर्ट में और यह है अपने टिकेट्स तो हमारे बहाई मिल अधिवा गाइस मैं फॉलू करता हूं और सब्स्ट्राइब भी आप सब भी बहुत अच्छे सब्स्प्राइब करें ओगाई साथ और बाइस और ना मताया अकाश बाइए नाइस नुमिटे वाई तो बाइस तो कॉल शिंचान चलिए मैं सर्च करूंगा ना अब बहुत कर रहे हैं और थोड़ी देर में टेपार्जर ट्रेन बोलने जा रहा था अपनी फ्लाइट का तो वहां से अपन डीटू से गेट डीटू से सीधे प्लेन पर बाटेंगे और सीधे इंदौर और यहां पर कुछ ऐसा है वेटिंग एरिया में यह देखो सामने ज ट्राइफ है शॉपिंग के लिए यहां पर कुछ जो है दुकाने हैं और यह पीछे ट्राइव इंडिया गया तो यह सामने अपनी बस है शायद इसमें बैठके बस से जाएंगे ना ए हम लोग को एर्पोर्ट का टिकेट पहना के बस से ले जाएंगे लग रहा है अब बस स इतना महेंगा टिकेट ले बस से ले जाएंगे इंदोर इंदोर की बस में बैठ चुके है एरपोर्ट के आठके आठके इतना बगल में जाने कलिए बस यह है अपनी इंडिगो की फ्लाइट एर बस भोलते है शायद इसको ना तुछ शलता है बया पहली वार इतना पास से इतना पास सब्सक्राइब करेंगे आपके सिवामे हम उपस्तित हैं हमें बेहत खुशी है कि हम आपको हमारे देश के साथ जोच सके प्रसुद सके हैं इतना पास सेंट एक है सब्सक्राइब करेंगे से जोच सके हमें जाए आपके इनी आपके नियाबाए इडिको कि दान्पुरा ही लांड कि रान्पुरा हिल आया है भारक फिस एक दब आनी आयो बहुता है आई जो तरह इको चिसल दे लगाए तांड रहा है अब मज़े आ रहा है, मज़े आ रहा है अब उतर रहा है भाई और जो खतरनाग भट रही है पकड़ो पकड़ो यह आगे अब ना तरन वे अब उतर अभी टेच करेंगे जब ओ भाई जमीन के आगे हैं तो अब आया जमीन अब उदर आना था गया अच्छा अमको समझी नहीं रहा था अच्छा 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 समान अबना मिल गया चले बार तो फाइनली अम लोग पहुंच चुके हैं इंदॉर इतने देर में तो सुआगी पाला पहुंचतेते यह है आपका इंदॉर वेल्कम तू इंदॉर दे क्लीनिस्ट सिटी ऑफ इंडिया सच में और यह आपका इंदॉर एरपोर्ट यह सामने अपनी ट्रैवलर घड़ी है इससे हम लोग जाएंगे अपने होटल पे वहां इस्टे करेंगे और फिर आगे की कहानी आपको बताते हैं चलो मिलते हैं होटल में तो इंदॉर पहुंचने बाद हम लोग वहां से निकल पड़े अमकारेश्वर के लिए जोके अराउंड 80 किलोमेटर की दूरी पर था तो फानली दोस्तों आ चुके हैं एक बार फिर से तीन चार पांच महीं ने पहले ही रहे थे मम्मी पापा के साथ और यह है अपना ओमकारेश्वर जोतिर लिंग है हमारे 12 जोतिर लिंगों में से एक और फिर से आगमन उच्चुका है पीछ आप देख सकते हो नर्मदा रिवर और भाई मौसम इतना प्यारा बन चुका है ना अर्लाब स्राटिंग मुझ जम इंदौर पहुचा थे काफी गर्मी थी लेकिन बारिश होगी नो मौसम बड़ा प्यारा बन चुका है मन कर रहा है अब भी परमिशन नहीं है लेकिन कल परमिशन में जाएगी तो यहां का ड्रोन शॉट भी आपको दिखाएंगी और यहां पे कुछ इवेंट हो रहा है कॉरीडूर का कुछ इवेंट है और हमें अब हमलोग भी सस्पेंस में हैं कि इसारी चीज़े हो रही है तो वह हमें भ स्पेशल गेस्ट के तौर पर एंपी गोवर्मेंट ने बुलाया है चुक्ति इसका शलाण्यास होना है कल और क्या सारी चीज़े हो कल ही पता चलेंगे तो वह आपको दिखाएंगे ना कल